अजी असलाम लेकुम जी यह अपना दानी शिम्रान भाई का यूनिट है कापर वाला स्पेशल स्टैबलाजर यह बदीन के लिए जा रहा है सिंद बदीन यह इसकी लीड है मेन पावर के बल है इसको हम लगाएंगे वाबडा पे यह 216-17 वोल्टे जा रहे हैं इसको अन करें इनपुट वोल्टेज नीचे वाले मीटर के उपर लगा हुआ है 180 सेगन का टाइम यह रेखें 160 हो गए अभी 180 है यह काम होने शुरू हो गए यह तीन मिनट का टाइम इसको जल्दी चलाने के लिए आपने सिंपली कुछ करना नहीं है यह खुदी आटमेटिकली तीन मिनट लेकिन अगर आपने सी को जल्दी चलाना है यह री सैट बटन से आप इसको जल्दी चला सकते हैं मैं लोड लगा लगा के आपको छेक करें बैक सैट के उपर एक आपको सॉकट दी यहिए इसके अंदर 3-PIN भी लग जाता है टू-PIN भी लग जाता है यह इधर से इंदर से यह ओनों हो चुका है ठीक है जी अभी वोल्टेज सबसे पहले मैं आपको इदर से ज्यादा करके दुखाऊंँ वोल्टेज यह इसने यह 240-50 को इसने कम कर दिया ठीक है जी यह देखें इदर वोल्टेज ओगे डाइस हो अभी वोल्टेज कम हो रहे हैं इसके ठीक है विडियो में बबल कह रहे हैं वैसे मीटर ठीक है देखने में सही है यह टिक कर दिसने अभी वोल्टेज कम हो रहे हैं यह एक मरतवा फिर टिक कर दिसने 132 वोल्टेज दूपर और यह सब्णें ठीक है 160 इधर भी देख लें 500 दक भी काम कर जाएगा 500 से नीचे जाएगा तो बंद हो जाएगा 280 से उपर जाएगा तो बंद हो जाएगा ये देखें अभी ये काम हो रहे हैं 140 135 130 ये नीचे लिखा आगया लो ये रेखें ठीक है जब आपकी वापड़ा नार्मल होएगी ये खुदी दुबारा चल पड़ेगा नार्मल से क्या अमराद है जी ये रेखें ये डेट सो एक सो साट के करीब ओल्टेज होंगे ये इसका सिस्टम टाइमर खुदी पकड़ लेगा ये टाइमर पकड़ लिया तीन मिनट के बाद ओनो होजेगा जल्दी चलाने के लिए री सैट का बटन दिया गया है ये दाने शिम्लान भाई का यूनिट उसकी आपको चैकिंग करवाई है जी कापर वाला स्पैशल स्टैबलेजर एक सोशाड़ वाला बदीन सिंद्ध के लिए जा रहा है जी ये देखें जी ठीक है जी ये यूनिट आपका मकमल है जी जब आपने इसको उन करना है तीन मिनट के बाद इसने उनो ना है इधर शिफर होगा फिर ये उनो जेगा लें जी ये पीस आपका मकमल है